हाय दोस्तों तो फाइनली आप लोगों से IB ACIO के इंटरव्यू के बारे में थोड़ी बात करता हूँ। देखिए, कल मैंने काफ़ी सारे लोगों से बात की, उनके काफ़ी सारे लोगों के, कल मैंने बहुत सारे लोगों से बात की, तो उन सबके जो रिव्यूज़ थे उन सबको कंपाइल करके मैं बता रहा हूँ। और देखिए, आप लोगों को एक बात मैं बता देना चाहती हूँ, अब भी जिन लोगों के इंटरव्यूज़ है ना, आप लोग बिल्कुल डर कर मत जाइए यार। ये और ये जो आपसे मतलब अजीब अजीब से सवाल कई लोग बता रहे हैं कि ऐसा पूछ रहे हैं वैसा पूछ रहे हैं, उल्टा सीधा, भाई ऐसा कुछ भी नहीं पूछ रहे हैं जो मतलब आपको नहीं आता हो। अगर आप एक दो सवाल में फंस रहे हैं तो एक दो सवाल के लिए आप ये मत करिए कि अब आप पीएचडी करने बैठ जाओ। प्रोसेस इतना ज़्यादा स्मूथ चल रहा है यार कि मतलब एकदम मक्खन जैसा। कई लोगों से मतलब जो सबसे बेसिक इंट्रोडक्शन कि आप कहाँ से आते हो, आप क्या करते हो, फैमिली क्या है, मतलब यही सारे क्वेश्चन सबसे ही पूछे जा रहे हैं। तो ये बिल्कुल आप मत सोचो कि यार मेरे से किसी से ये पूछ लिया। और देखो दूसरी बात रही इम्प्रेस करने की। देखिए यार, कई बार क्या होता है कि हम सोचते हैं कि कोई आदमी हमारे किसी एट्रीब्यूट से इम्प्रेस हो रहा है और सामने वाला पता चलता है कि वो आपको बेवकूफ़ समझ रहा है। कई बार क्या लोग हैं तो लोग बता देते हैं यार कि मैं I I T I I M से हूँ या यहाँ से वहाँ से हूँ, तो लोगों को लगता है यार कि इस बात से इम्प्रेस हो। यार लोग ऐसे इम्प्रेस नहीं होते हैं। आप छियालीस सौ ग्रेड पे की नौकरी करने के लिए जा रहे हो और आप I I T I I M के अगर कॉल या फिर आपने ज़िंदगी में कोई बहुत बड़ा अचीवमेंट नहीं किया है तो क्या आप अपने आप को फुद्दू साबित कर दो? नहीं। बात यह है कि भाई साहब वहाँ पे वो देख रहे हैं कि आप में, आप में कितना दम है। वो आपके अचीवमेंट्स को नहीं देख रहे हैं, वो आप में ये देख रहे हैं कि सामने का बंदा कैसा है। सबसे इम्पोर्टेंट बात मैं आपको एक बात मान के चलिए कि आप में से जिन लोगों के भी साइकोमेट्रिक टेस्ट ख़राब गए हैं या साइकोमेट्रिक में कोई दिक्कत थी या फिर जैसा उनको लगता है कि बंदा साइकोलॉजिकली इनको लगता है, तो भाई उसी के बेसिस पर वो इंटरव्यू ले रहे हैं, क्योंकि उनके पास जो है आपके साइकोमेट्रिक एनालिसिस की जो भी रिज़ल्ट है वो है और उसके बेसिस पे ही आपका इंटरव्यू लिया जा रहा है। तो अगर किसी को ज़्यादा ग्रिल किया जा रहा है या किसी से कुछ कम पूछा जा रहा है तो ये सारे आपके साइकोलॉजिकल असेसमेंट के बेसिस पर ही है। आप क्या डिसीजन लेने की क्या क्षमता रखते हैं, किन सब चीज़ों में बहुत सारी चीज़ें डिपेंड करती हैं। ऐसा नहीं है कि बस वो लोग रैंडमली कोई कह रहा है कि मेरा दो मिनट में इंटरव्यू ख़त्म हो रहा है, कोई कह रहा है मेरा बीस मिनट चल रहा है, ऐसा नहीं हो रहा। जो आपकी साइकोमेट्रिक प्रोफाइल थी उसके बेसिस पर ही आपका इंटरव्यू लिया जा रहा है, जहाँ तक मेरा असेसमेंट है। क्योंकि मैंने जिन लोगों से बात की फिर मैंने उनसे पूछा कि आपके साइकोमेट्रिक टेस्ट कैसे रहते हो, तो उन्होंने बताया कि कोई बता रहा कि मेरा काफ़ी अच्छा था, कोई कह रहा मेरा बेकार था, कोई कह रहा मुझे टाइम लग गया था। तो जिनको ज़्यादा टाइम लगा था साइकोमेट्रिक असेसमेंट में उनको उतना जल्दी इंटरव्यू ख़त्म हो गया। कहने की बात यह है। तो ये मैं आपसे बता रहा हूँ कि इंटरव्यू में वो ऐसी चीज़ें बिल्कुल नहीं पूछ रहे हैं जो आपको नहीं आती थी। हल्की फुल्की सी चीज़ें वो चाहते हैं कि मतलब बंदे को पता हो, आपकी फील्ड के बारे में पता हो, आप लॉजिकल कंक्लूजन्स निकाल पाते हो कि नहीं, आप किस तरीके से बिहेव करते हो, आपने ज़िंदगी में अभी तक किया क्या, ये बहुत बेसिक सी चीज़ें हैं, बस वो आपसे यही पूछ रहे हैं। बिल्कुल मत घबराइए कि मतलब ये पढ़ के जाना है, ये पढ़ के जाना। ऐसे इंटरव्यूज़ भी मत देखिए कि मतलब जहाँ सामने वाला किसी और बंदे की बजा रहा है, तो ऐसा बजाना भी नहीं हो रहा है।
किसी भी बोर्ड में मैंने जैसे करा कि मतलब एक बहुत बैंड बजा दी तो ऐसे ऐसी बहुत ज़्यादा बैंड किसी की नहीं बजा रहे। बहुत ज़्यादा बैंड वो तब बजा रहे हैं जब वो बहुत ज़्यादा परेशान हो जाए, फ्रस्ट्रेट हो जा रहे हैं, ऐसा ही है। तो आप लोग बिल्कुल कूल और काम कंपोज होकर जाइए, बिल्कुल टेंशन लेने की बात नहीं है। इंटरव्यू एक बहुत सिंपल प्रोसेस है, आप वहाँ पे जाइए और ईमानदारी से जो भी अपना कुछ है सब वहाँ पर रखिए, तो ऐसा बिल्कुल नहीं होगा कि आपकी ज़बरदस्ती में बैंड बजाई जाएगी, आपकी ले ली जाए, ऐसा बिल्कुल नहीं है। बिल्कुल टेंशन मुक्त होकर जाइए आप लोग। कल मैंने बहुत जितने लोगों से बात की यार, तो सारे के सारे लोग बोल रहे थे कि हमसे कोई ऐसी चीज़ नहीं पूछी जो मतलब काफ़ी सारे चैनल से बता रहे हैं कि यार ऐसा पूछा जा रहा है, वैसा पूछा जा रहा है। और कई सारे चैनल्स पे तो इतने लंबे चौड़े डाल दिए जा रहे हैं कि इतने पंद्रह पंद्रह बीस बीस सवाल पूछ ले। यार पंद्रह बीस सवाल मतलब ऐसे लिख के बताने में और असलियत में पूछने में टाइम लगता है, क्योंकि सिर्फ क्वेश्चन पूछना नहीं होता, उसका जवाब भी सुनना होता है, तो फिर एक काफ़ी ज़्यादा। और ऑन एन एवरेज जो ड्यूरेशन इंटरव्यू की वो आप ये मान के चलिए सात से दस मिनट, इतने से ज़्यादा इंटरव्यू किसी का जा नहीं रहा है। किसी का अगर पंद्रह मिनट चला जाए तो बहुत रेयर है, लेकिन सात से दस मिनट आपके लिए असेस करने के लिए बहुत ज़्यादा है। मेरे हिसाब से तो लगता है कि आप सात से दस मिनट में आपका असेसमेंट हो जाता है और उनके बेसिस पे वो समझ जाता है कि इस बंदे को लेना है कि नहीं है। क्योंकि यहाँ पे सिर्फ आप ये मत कर मत चलिए कि आपको इंटरव्यू अच्छा गया कि नहीं गया, आपका साइकोलॉजिकल असेसमेंट अब काम आएगा भाई साहब। अगर आपका साइकोमेट्रिक में ख़राब गया है, कुछ गड़बड़ है, तो आप मान के चलिए आपके साथ दिक्कत होगी। तो ये मैं आपको बताना चाहता हूँ कि आप ये बिल्कुल मत सोचिए कि कैसा क्या गया, और ज़्यादा टेंशन लेने की अब तो बात क्योंकि अब है नहीं, अब सारा प्रोसेस ख़त्म हो चुका है। अब जब सारा प्रोसेस ख़त्म हो ही चुका है, बस इंटरव्यू बचा है, तो ज़्यादा टेंशन मत लो और ज़्यादा पचास तरीके के वीडियोज़ मत देखो, शांति से जाओ, एकदम कूल और काम दिमाग करो। मैं जब बंदों को देख रहा हूँ तो काफ़ी लोग एकदम घबराए हुए से हैं कि यार यार इंटरव्यू है, ये है, वो है। तो ऐसा सबसे बात इमरान खान की बात याद रखनी, हमें सबसे पहले घबराना नहीं है। घबराओगे तो क्या हो सकता है, कभी कोई ब्रह्मोस भी आके गिर सकती है, उस पर भी हमें घबराना नहीं है ज़्यादा। हर बात पे हमें काम ही रहना है, ठीक है। चाहे फिर वो रुपया का हाल कुछ भी गिर जाए, पेट क्रूड प्राइस कितना ही बढ़ जाए, बस घबराना नहीं है, आपको भी घबराना नहीं है। जय हिंद।